देज के लिए किसान के लिए ये पर्व है ये तेवहार है ये पावन पवित्र पल है आपकी खुशी में देख रहा हूं उस्सा देख रहा हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं क्यूंकि हमने तो उपर से तस्वीर देखी है जितने लोग यहां हैं दस गुना जादा अभी भी सड़कों पहे हाने की कोशिश कर रहे है ये हमारे और आपके लिए शुब संकेत है इस से देश के किसानों के अंदर एक नई उम्मीद जाग कि जिस तरीके से किसान, मजदूर, कमेरा आज इखटा हो रहा है और 23 दिसंबर किसान दिवस ये तो आपका ही दिन है पहली बार ऐसा हो रहा है कि 23 दिसंबर के इतने बड़े विशाल आयोजन में क्यूंकि बड़े-बड़े आयोजन हुए है कभी मेहम में हुआ हर्याना में कई बार राजिस्थान में बड़ी-बड़ी सभाएं हुए सादाबाद में बहुत बड़ी सभा हुई थी मेरत की धर्ती में बहुत बड़ी सभा हुई थी अक्सर 23 दिसंबर को हम लोग इखटा होते थे चोद्री चरंग सिंग जी को दांजली देते थे और आगे के राष्टे पे चर्चा किया करते थे लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि आज 23 दिसंबर का इतना विशाल आयोजन चोद्री चरंग सिंग जी की कर्म भूमी अलिगड की इगलास जिसे मिने छपरौली का नाम आप देते थे लेकिन आज 23 दिसंबर में पहली बार आयोजन हो रहा है जिसमें चोद्री अजी सिंग जी हमारे बीच नहीं है चोद्री अजी सिंग जी के साथ चलने वाले लोगों के लिए ये भावकपल होंगे मेरे लिए भी बहुत भावकपल है मैं तो आप से पूछने आया हूं के चोद्री अजी सिंगी को आपने इतने करीब से देखा भरपूर सयोग दिया आशिवाद दिया जिस तरीके से आप उनके साथ कदम से कदम मिला कर चला करते थे क्या आप मेरा साथ और सयोग और आशिवाद मुझे दोगे के नहीं दोगे लखनव मैं धिलेजी बैठे हैं उन्हें भी आज यहां आना था वो नहीं आ सके लेकिन ये सब को एहसास हो गया होगा कि ज़ा हमने और उन्होंने हाथ मिलाया है ये चोद्री चरंसिंग जी का पुराना समिकरन लोटाने के लिए हाथ बढ़ाया है और ये तो आगे इस रास्ते पे होगा कहीं वो काम संभालेंगे कहीं मैं संभालूँगा कहीं दोनों मिलके संभालेंगे ये साजी लडाई है और आपको एक सूसना देना चाहता हूँ चुँकि आज किसान दिवस है चोद्री चरंसिंग जी की वे बात याद करो जो कहते थे किसानों को कि एक आख अपने खेश पे रखते हो तो दूसरी आख दिल्ली और लखनव यादि अपनी राजनिती पे रखा करो चोदी चरंसिंग जी की विशाल विराट विरासत को संभालने के लिए और देश के किसान को सम्मान दिलाने के लिए आज लखनव से मानने अखिलेश जी ने एक ट्वीट किया है मैं आपको जहनकारी देना चाहता हूँ उन्होंने मांग किये कि चोदी चरंसिंग जी को भारत गत्र दिया जाना चाहिए क्या आप सहमत हो सहमत हो तो हाथ उड़ा के बताओ सहमत हो वैसे देश का किसान देश का हर व्यक्ति उन्हें अनमोल रतन मानता है मैं भी चूंकि उस परिवार से आता हूँ मेरी कुछ सीमा है मैं क्या बोलू नहीं बोलू लेकिन जिस तरीके से अफिलेश जी ने वकालत की है आज रात को लखनव में योगी बाबा को और दिल्ली में मौदी जी को नेंद नहीं आने वाली इन लोगों ने चौद्री साब को सम्मान नहीं दिया इन लोगों ने सत्ता हासिल करने के लिए किसानों को तरह तरह के जूटे वादे किये थी 2017 के चुनाब में हमेशा जी आये थे और उन्होंने एक घुशना की थी कि हम किसानों के हिद के लिए किसानों के विकास के लिए एक नया को स्थापित करेंगे और चौद्री चरंज सिंग सम्मान योजना बनाएं गे है उक जितने करोड चाहिए हजार करोड चाहिए पंदरा सो करोड चाहिए 15 탄र करोड कि हम देंगे कहां एव योजना कि हमिशा जी दूद्वन लगा करे देखिये दूद्वन चौद्री चर्ण सिंग के नाम पे आपने एक योग ना बनाई हो तो बताईए नहीं बनाई गई साथ दिन में नया साल आ जाएगा 2022 2022 के लिए क्या बोले थे मोजी जी ने कहा था मित्रूम साथ साल में साल में हम किसान के आए दुगनी कर देंगे अब आगई तो 2022 किसी की आए दुगनी हुई है क्या हमें तो आपको पता है किसी की आए दुगनी नहीं लेकिन मैं आपको आख़डे बताना चाहूंगा चोधी चर्ण सिंग्जी के बहुत बड़ी ताकत थी दिमाग उनका अर्श सास्त्री का था और दिल उनका किसान का था वे गाओं की भाशा बोल लेते थे समझ लेते थे और अंग्रेजी में किताब लिखिया करते थे और कई बार भाशन में वो आखड़े दिया करते थे हो सकता है कि उनके भाशन को सुनने वाले लोगों को उनके आकड़े सारे समझ में नहीं आते हो लेकिन चौधी स्थाब अपना फर्ज मानते थे कि गाउं में गाउं के गरिब घर में पैदावा व्यक्ति भी कि देश के मुख्धारा में पहुचाना है तो देश के मुद्दे गाउं तक पहुचाने हों यह चोधी चरंशिंगी मानते थे और उनी की तरह अगर हमें काम करना है मैं आपको आखड़ा बताना चाहता हूँ क्यूंकि अब तो देख रहे हैं रेडियो पे टेलिविजन में अखवारों पे पूरे पूरे अखवार पाट दिये योगी जी ने एड़टाइज कर रहे हैं किसान खुशाल हो गई किसान की आए दुगनी हो गई है मैं आपको आखड़े बताना चाहता हूँ आज देश की प्रतिव्यक्टी औसवत आए 86,669 रुपे है और उत्तरप्रदेश की 41,23 रुपे है आदे से भी कम पे हो आदे से भी कम पे है पूर्ण की सरकार जब अफिलेजी मुक्यमंत्री थे 2016 और 2017 में वो पाथ साल आद देखेंगे तो हमारे परदेश की जीडीपी का प्रगतिदर यानि घरे लू उत्पाथ कुल घरे लू उत्पाथ जो जीडीपी कहते हैं और 75 साल में 2012 फिले के 2017 तक उत्त प्रदेश में 6.9 प्रतिशत का प्रगतिदर था और योगी जी बाबा जी के राज में एक दसमलब नो रह गया एक दसमलब नो ये सब क्यूं है क्यूंकि बाबा जी को कुछ आता पता नहीं है बाबा जी बैलेंस शीट नहीं पड़ सकते बाबा जी के आगे फाइल रख दी जाती होगी अधिकारी उनको जैसा समझा देते होंगे बिना फाइल को देखे पड़े वो अस्ताक्सर कर देते होंगे और ब्यान दे देते होंगे योगी जी बैलेंस शीट नहीं पड़ सकते हैं मैं एकनोमिक्स का सूडेंट रहा हूँ देश की वित्याहलक और उत्तप्रदेश की वित्याहलक योगी बाबा के राज में बेहत खराब हो चुकी है साधारन किसान परिवाद आज गुजारा नहीं कर सकता हमारे जो नौजवान यह जो नौजवानों के भीड़ाई है इन्हें नोक्री नहीं मिल रही कहीं नोक्री नहीं मिल रही और बता दू नोक्री नहीं मिलेगी तो शाधी में नहीं होगी इन लोगों का बस चलेगा तो कुवारे रह जाओगे इनकी तरह और शाधी करानी है तो नोक्री चाहिए मैं एक और आकर दे रहा हूं जोजवानों को 2012 में जो आई टी आई का सर्टिपिकेट लेते हैं जो टेक्निकल डिप्लोमा लेकर बच्चे नोक्री हसल करने की कोशिस करते हैं कि 2012 में तेरा प्रतिशत बेरोजगा थे तेरा प्रतिशत भी बहुत ज़्यादा होता है लेकिन वह आकरा दोजार उन्निस में सर्सट प्रतिशत तक बढ़ गया यानि आई टी आई में आपके पास डिप्लोमा है महेंगी टिगरी बच्चों के पास हैं लेकिन सर्सट प्रतिशत बच्चे उनके पास कोई नोक्री नहीं जीवी का कोई आधार नहीं है कितने बच्चे हमारे एंजिनिरिंग कर चुके एंबिए कर चुके और आज खेत में जाके मजबूर हैं कि खेती करनी पड़ रही है हमारा साधारण किसान परिवार हजारों का बिजली के मिल आता है हजारों का बिजली के मिल चुका नहीं पारे लोग बिजली के मिल चुका जा रहा है क्या जो मजदूरी कर रहा होगा जो रिक्षा चलाएगा जो धकेल लेके चल रहा होगा जो रोज काम ढूंटा है वो क्या हजारों का बिजली के मिल चुका सकता है लेकिन योगी जी का प्रचार है योगी जी कहते हैं कि हमने कानून व्यवस्था सुधार दी कानून व्यवस्था सुधार दी लेकिन हालात यह हैं रोज आप अखवार देखोगे तो इतनी लूट हुई उतनी लूट हुई और हमारे हाँ हर दो घंटे में महिला के साथ रेप हो रहा है हर 90 मिनिट में बच्ची के साथ रेप हो रहा है ये असलील हर्कते हो रही है हात्रस में जो हुआ रात के अंधेरे में परिवार को वो मोका नहीं दिया कि अपने बैटी के अंतिम दर्शन कर सके वे जाहिल लोग जिन्हों ने वो क्रितकारी किया वे जाहिल लोग जो सेंगर को बचाने में जुटे थे जो आहात्रस के अपरादियों को बचाने में जुटे थे उन जाहिल लोगों की पैचान कर लो मोदी जी कहते हैं कपड़ों से पहचान होती है मैं तो कहता हूँ आँ उनकी भी पहचान कर लो तुम लोग वे लोग भी गोरकपुर और लखनों में बैठे हैं वोई लोग थे गुंडों को बगाएंगे चौदी चरंग सिंग जी का राज याद होगा आपको मैंने तो इनकी लाठी खाई पुलिस वालों की लेकिन पुलिस वालों से मेरा कोई बैर नहीं है और अगर आपके लिए सोब लाठी खानी पड़ेंगी तो खाऊंगा लेकिन वर्दी पहनने वालों का ख्याल रखेंगे हम चोधरी चरंसिंग जी उन्ने सो साथ में सीवी गुप्ता की सरकाः चल रही थी और चोधरी चरंसिंग जी ग्रह मंतरी थे किस तरह का शासन मुनोंने चलाया वो ख्याल लगते थे और उन्होंने बात को का समर्थन दिया कि पुलिस की वर्दी पहनने वाले जवानों की तंखा बढ़ाई जाए जब उन पो दवाब बना गया कि नेताओं के विर्ट मुकदमे वापस ले लिजे चोदी साथ चोदी साथ ने इंकार कर दिया और वो ही योगी जो मुख्यमंत्री बने पहला काम किया अपने के खिलाफ उनके खिलाफ खुद के खिलाफ जो संगीन धाराएं थी जो संगीन मुकदमे दर्थ थे योगी जी के खिलाफ दंगा भरकाने का मुकदमा दर्थ था वे मुकदमे उन्होंने खुद लोटा दिये खतम कर दिये ऐसे मुख्य मंत्री क्या गुन्डों से आपको छुटका राजी ला सकते चोधी चरण सिंग्जी को मजबूर होना पड़ा और 1962 में मुख्य मंत्री ने उनसे त्यात पत्र मांगा और चोधी चरण सिंग्जी ने कुर्सी को लाच मार दी लेकिन अपने असूल को नहीं त्यागा चोधी चरण सिंग्जी का नाम लेना असान है लेकिन चोधी चरण सिंग्जी के दिखाएवे रास्ते पे चलना बहुत मुश्किल काम है और जो भाज़पाई हैं उनके लिए तो असंभव काम हैं वो नहीं कर सकते तो भाईयों अपनी सरकार बनाओं मैं विश्वात दिलाना चाहता हूँ इन नौज़वानों को विश्वात दिलाना चाहता हूँ समय पर आपकी भरती खुलेगी समय पर आपकी भरती होगी और लोगदर ने तो ऐलान कर दिया है जरकार बनेगी साजी लेकिन मेरी नजर अलिगड के नौजवालों पे होगी एक करोड प्रदेश के नौजवालों को पास साल हमें नौकरी दिलानी है एक करोड आज 23 दिसम्बर है और अखेलेश जी से भी मैंने बात की है वे भी अपना मैनिफेस्टों जल्द जारी करेंगे लेकिन एक घोषना मैं करना चाहता हूँ अगले साल जब 23 दिसम्बर आएगी और लोगडल और सभा की सारी सरकार लखनव से काम कर रही होगी तो किसानों को जो प्रदान मंत्री सम्मान योजना मैं केंद की सरकार 6000 देती है हम 12,000 देलाने का काम करेंगे यही 23 दिसम्बर अगला साल यही 23 दिसम्बर को तो अगर यह दिन देखना चाहते हो तो आप आशिवाद देओगे इगलास की बहुत प्रसित चमचम है मिठाई इगलास छेत्र का विधायक जिताओ लखनव में हमारे गटबंदन के विधायक जिताओ पहुचाओ किसान और नौजमान की सरकार बनाओ और तब मैं अलिगड़ की और इगलास की चमचम खाऊंगा खिलाओगे चाहे डाइबिटिस हो जाए खाऊंगा जिरूर अब समय बहुत कम रहता है मैं आज इस अबसर पर जिन किसानों ने लंबा संगर्ष किया उनको याद करना चाहता हूँ उनके प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करना चाहता हूँ जो साथ सो से ज़्यादा किसान सहीद हुए आज किसान घाट पे हमने हवन किया देश की संसद में चोधी चरन सिंग जी की तस्वीर लगी है उस पे पुषपांजली करके मैं आपके बीच आ रहा हूँ और किसान घाट पे किसान अंदोलन के जो लोग सामिल थे मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि फिर जो उनको दवाब बन जागा वोई लोग वहाँ पहुचे थे हम और वोई मिलके लड़ेंगे जो किसान विरोधी ताकते उनको ख़ड फैकने के लिए हमारे अलिगड में गॉंड़ों में लगातार किसान अंदोलन चलता रहा उस अंदोलन में सामिल होने वाले प्रतिय किसान को मैं देश के किसानों के तरफ से धन्यवाद देना चाहता हूँ चौदी चरंज सिंग की आवाज बनके आपने पहली बार इस देश को बाते जंटा पार्टी की सरकार जो चला रही है पहली बार उनको ऐसा दिलाया कि अगर किसानों से लोहा लोगे अगर किसानों से लोहा लोगे तो हार जाओगे पहली बार और मैं तो कह सकता हूँ मोदी जी ने तो कभी अपने घर में भी माफी नहीं मांगी होगी मोदी जी ने नोट बंदी के बाद भी माफी नहीं मांगी और माफी मंगवाई है ये जीत आपकी है ये खुन पसीना आपका है और आपका पूरा सम्माल हम लोग करेंगे हमारी सरकार बनेगी जो जो किसान सहीद हुए इस अंदोलन में जिस तरह सेना का जब सहीद होता है उनको सहीद का दर्जा दिया जाना चाहिए हमारी लगनों में सरकार बनेगी उन किसानों को भी हम सहीद का दर्जा देंगे और उनके परिवार को एक करोड की साहे ताराशी देंगे तो अंत मैं मैं यही कहना चाहता हूं सिर्फ हंगामा करना मेरा मक्सद नहीं मेरी कोशिस है के सूरत बदलनी चाहिए सिर्फ हंगामा करना मेरी कोशिश है के सूरत बदलनी चाहिए मेरे सेन्य में नहीं तो तेरे सीने में सही आग कहीं भी हो लेकिन आग जलनी चाहिए तो साथ मिलके नारा लेंगे किसान में दूरेटा बाइचाना चोगी चांसिंग